एपिसोड के स्टार्ट में हम लोग बॉस को देखते हैं जो कि बोल रहा होता है, तुम डीमन हो, वो भी स्पेक्टर क्वालिटी के। और भाई ये तो से डर रखा था। हम देखते हैं कि इसके जितने भी साथी होते हैं ना, चुप रहे थे और बोले थे, ये तो काफ़ी ज़्यादा डरावना है। और कैसे वैसे करके ये पूरे के लोग यहाँ से भाग जाते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ़ डीमन यहाँ बचता है। अब ये डीमन बोलता है, बस अब तुम लोग बचे हो, तैयार हो जाओ मरने के लिए। हम देखते हैं कि यहाँ पे कन्या आगे अटैक करने बढ़ता है। उसके इतने फास्ट मूव्स करने के बावजूद ये डीमन उसको इजीली ब्लॉक कर रहा था। जैसे वो कन्या के ऊपर अटैक करने वाला होता है, यहाँ पे आगे गेल आ जाता है। और वो जो मूव होता है ना, यहाँ पे गेल की शील्ड से लगता है। और भाई ये मूव इतना पावरफुल होता है कि पूरी पूरी यहाँ पे केव में एक छोटा सा अर्थक्वेक आ जाता है। हम देखते हैं उसका पंच यहाँ पे गेल के शील्ड पे लग रहा है, तब भी वो शील्ड नहीं टूटती है। और ये डीमन बोलता है, तारीफ़ के काबिल है, तुम्हारी ये शील्ड काफ़ी मज़बूत है। जिसमें गेल बोलता है, क्योंकि ये एक रेयर शील्ड है तो क्या हमको हमारे सेंस ने दी है? अब हम देखते हैं कि यहाँ पे एलिस शुरू की से इसको अटैक करने की कोशिश करती है, लेकिन भाई ये तो इसके साथ खेल रहा था। अब कन्या फिर से इसके ऊपर अटैक करने आता है, जिसपे ये बोलता है कि तुम लोग को मालूम होना चाहिए कि तुम मेरे को नहीं हरा पाओगे, और वैसे भी अब मज़ाक बहुत हो गया। और वो यहाँ पे एक बार भी अपनी पावर रिलीज़ करता है, जिसको देखे भाई यहाँ पे सारे लोग काफ़ी ज़्यादा डर गए थे। वो यहाँ पे कन्या को एक बहुत तेज मुक्का मारता है और कुछ ही मिली सेकंड्स के में वो यहाँ पे एलिस के पास आ जाता है और वो उसको भी बहुत तेज मुक्का मारता है, जिससे एलिस भी दीवार तरफ़ जा रही होती है। हम देखते हैं कि कन्या, गेल और एलिस तीनों यहाँ पे जाके दीवार से लड़ते हैं। अभी अपना रियल फॉर्म लेता और बोलता है, मैं लोअर लेवल का सबसे हाईएस्ट लेवल का डीमन हूँ। सिंपल भाषा में लो लेवल डीमंस में सबसे रैंक ऊपर इसकी आती है और ये है एक फैंटम। अब यहाँ पे टिस बोलती है कि तुम दोनों भाग जाओ यहाँ से, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है। जिसपे यहाँ पे रेवता और क्लोय दोनों ही मना करते हैं। क्लोय कहती है कि हमें भागने की ज़रूरत नहीं है, रेनबो सेंसेई हमें बचाने आते ही होंगे, बस हमें थोड़ा सा वेट करना है। हम देखते हैं कि ये दोनों ही इसके ऊपर अटैक करने बढ़ते हैं, लेकिन ये फैंटम काफ़ी ज़्यादा तेज था और एक बहुत ही बड़ा यहाँ पे अर्थक्वेक आता है। इससे हम लोग देखते हैं कि पूरा पूरा केव जो है वो मूव हो जाती है। अब हम देखते हैं कि वो मॉन्स्टर और साथ साथ में जितने बच्चे होते हैं ना, सब घायल हो चुके थे और ये फैंटम बोल रहा होता है, अब बस तुम बच्ची हो, तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ, फ़िलहाल मैं तुमको एक चॉइस देता हूँ। वो उसके सामने यहाँ पे इंसलेटमेंट वाला यहाँ पे ब्रेसलेट लाता और बोलता है कि तुमको इन बच्चों में से किसी एक को चूज़ करना होगा जो कि मेरा स्लेव बनेगा। जिसपे टिसन से काफ़ी हैरान हो जाती है। वो बोलती है, लेकिन क्यों? वो बोलता है, या तो इसमें से किसी को मेरा स्लेव बना दो और बाकी सबको अपने हाथों से खुद मार दो, या फिर सब मेरे हाथों मारे जाओगे। अब वो मन में सोच रहा होता है, दोनों साइड से मेरा ही फ़ायदा है, मेरे को एक ताजा मांस खाने को मिलेगा। अब वो यहाँ पे टिस सेंसे से बोलता है, तो तुम तो किसे चूज़ करने वाली हो, बच्चे को या फिर इस लड़के को, इसे या फिर इसे? जल्दी चूज़ करो, मेरे पास टाइम नहीं है। अब टिस सेंसे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है, वो सोच नहीं पा रही थी कि वो क्या करे। तभी वो बहुत हिम्मत करती हुए बोलती है, मैं एक टीचर हूँ और मेरा फ़र्ज़ है इनको बचाना। यहाँ पे टिस सेंसे शिजू सेंसे को याद करती है और बोलती है, मैं हमेशा चाहती थी कि मैं उस तरह बन सकूँ, इसलिए मैं कभी भी इन स्टूडेंट्स को अबेंडेंड नहीं करने वाली। और वो बोलती है कि एक बार मैंने इनको पहले अबेंडेंड कर चुकी हूँ, जब मुझे नहीं लगा था कि ये बच भी पाएँगे, लेकिन अब नहीं। जिसपे ये फैंटम बोलता है, पागल वाला डिसीज़न लिया है तुमने, अब मैं तुम सबको मार दूँगा। वो बोलता है कि मैं तुम सबको ऐसी मौत दूँगा जो तुम एक बहुत ही दर्दनाक मौत। तभी टिस सेंसे प्रे कर रही होती है कि कोई उनको बचा ले, और एक बार से पूरा टाइम जो होता है वो स्टॉप हो जाता है। टिस सेंसे किसी डीमन लाइक कोई चीज़ आती है और वो बोलती है कि मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, लेकिन उसके बदले मेरे को तुमसे कुछ चाहिए होगा। अब टिस सेंसे कैसे तुम कौन हो? तो यहाँ पे वो डीमन बताता है कि एक्चुअली में मेरा एक पुराना उधार है, जो मुझे यहाँ पे शिजू नाम के ह्यूमन को चुकाना है, इसलिए मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा। अब हम देखते हैं टाइम वापस से यहाँ पे रिज्यूम होता है और ये डीमन बोलता है, ये क्या हो रहा है? मेरी एनर्जी कहाँ गई? और हम देखते हैं कि यहाँ पे ज़मीन पे एक समनिंग मैजिक हो रहा होता है और फैंटम बोलता है, नामुमकिन, तुम यहाँ पे कैसे समन कर सकते हो किसी को? हम देखते हैं कि वहाँ पे वही मिस्टीरियस डीमन आता है, जो कि लास्ट सीज़न में हमें दिखाया गया था। अब ये फैंटम बोलता है, इस लड़की ने तुम्हें स्पॉन करा है, तुम ज़रूर से बहुत कमज़ोर होगे। इसमें यहाँ पे ये बंदा बोलता है कि तुम इस बस एक आम से फैंटम हो, तुम ऐसे शो ऑफ़ कर रहे हो जैसे कि तुम बहुत ही हाई लेवल डीमन हो। ये बोलता है कि मत भूलो कि तुमको इस कमज़ोर सी लड़की ने यहाँ पे स्पॉन करा है, क्या ही कर लोगे? तभी वो डीमन इसके पीछे आता है और वो बोलता है, क्या तुम्हें सच में लगता है? वैसे मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, मुझे ये फटाफट खत्म करना है। और वो यहाँ पे इस फैंटम के अंदर से उस बटलर की बॉडी निकाल के फेंकता है और वो बोलता है कि मैं तुम्हारे पीछे आ गया और तुम्हें मालूम भी नहीं पड़ा, तुम्हारी पावर मेरे सामने कुछ भी नहीं है, अब तैयार हो जाओ, तुम्हारा खेल खत्म हो रहा है। हम देखते हैं कि ये बंदा उसको ऊपर उठाता है और अपने लंबे क्लॉस से इसके हाथ काट देता है। ये इतना ज़्यादा स्केरी और टेरिफाइंग होता है, जिसको देख टिस सेंसी काफ़ी ज़्यादा स्केयर हो गई थी। अब इसको मारने के बाद ये बंदा बोलता है तो मेरा काम हो गया। टिस सेंसी यहाँ पे काफ़ी डरते हुए बोल रही थी कि कि तुम कौन हो और तुम इतना पावरफुल कैसे हो? जिसमें यहाँ पे ये डीमन बोलता है ये जाना तुम्हारे लिए मायने नहीं रखता, फ़िलहाल इसका काम खत्म हो गया, वक्त है मेरी पेमेंट का। इसमें टिस सेंसी काफ़ी ज़्यादा सोचने के बाद बोलती है कि हाँ तुमने सही कहा, मैं तैयार हूँ। और ये डीमन बोलता है, तुमने मेरे को देखा है और मैंने ये सब करा है, ये एक टॉप रेयर सीक्रेट होना चाहिए, अगर तुमने ये किसी और को बताया तो मैं तुम्हारे सोल को खा लूँगा। टिस सेंसी बोलती है, लेकिन बस इतना ही। जिसमें ये डीमन बताता है, मैंने तुम्हें पहले बताया था ना कि मैं शिजू नाम के ह्यूमन का यहाँ पे जो उधार है वो चुकता करने आया था, इसलिए बस इतना ही। अब यहाँ पे टिस सेंसी पूछती है, लेकिन इनको मैं क्या कहूँगी? तो ये डीमन बोलता है, इनको ये बोल देना कि उस बच्चे के अंदर जो लाइट स्पीड है ना उसने तुम्हें प्रोटेक्ट करा है। और हम देखते हैं कि यहाँ पे केन्या के अंदर से जो लाइट स्पीड होती है ना वो बाहर आती है और वो बोलती है, तुम्हें पता था ना मैं यहाँ पे हूँ, तो फिर तुम ये नाटक क्यों कर रहे थे, पहले बता देते ना। बाकी वो यहाँ पे टिस सेंसी को हाई करता है और माफ़ी माँगता है कि उसने हेल्प नहीं करी। अब यहाँ पे ये डीमन बोलता है तो फिर मेरे जाने का टाइम हो चुका है। और वो यहाँ पे इंस्लेमेंट वाला जो ब्रेसलेट है वो लेता है और जाते हुए वहाँ पे वो क्लोय के ऊपर एक बहुत ही सस्पिशियस सा लुक देते हुए जाता है। अब टिस सेंसी लाइट स्पीड से पूछती है कि तुम्हें पहले जानते थे, जिसपे लाइट स्पीड बोलती है हाँ तुम कह सकती हो। अब हम देखते हैं सारे बच्चे अपने कैरेज से वापस लौट रहे होते हैं एंड इनको अभी ये याद नहीं है कि किसने ये सब करा है। यहाँ पे केन्या लौटने के बाद सबको बताते हैं कि कैसे वहाँ पे एक फैंटम स्पॉन हुआ था और रिब्रो कह रहा होता है एक फैंटम डीमन वो भी उस केव में। इंटरेस्टिंग। जेफ कहता है कि मैंने इस तरह डीमन के बारे में पहले कभी नहीं सुना, हो सकता है कि यहाँ पे होली सिटी को इस बारे में कुछ पता हो। जेफ बोलता है तो फिर तुमने उसको हराया? केन्या बोलता है हम लोग तो बस पीटी गए थे, लेकिन फिर हम लोग जब नींद खुली तो हमने देखा कि वो मर चुका है। अब यहाँ पे रियोता बताता है कि टिस सेंसे ने हमें बताया था कि केन्या ने यहाँ पे सोते हुए उसको मदद सिखा दिया। अब टिस सेंसे को वो पूछता है क्यों है ना मैंने सही कहा ना, इसमें टिस सेंसे यहाँ पे काफी शौक होते बोलती है हाँ तुमने सही कहा। अब रिब्रो कहता है शायद से ही उसकी लाइट स्पीड का कमाल होगा, इसके लिए मेरे को केन्या को एक अचीवमेंट तो देनी ही चाहिए। अब यहाँ पे क्लोय पूछती है कि वो जो सीक्रेट रेमेडी थी ना जो उन लोगों ने चुराई थी, क्या वो आपको वापस मिल गई और क्या आप ग्रोटोल की वाइफ को वापस रिकवर कर पाओगे? जिसमें जेफ पूछता है कि क्या कह रही है, क्या वो चोरी हो गया? और वो पूछता है कि मेरी सिस्टर कैसी है। अब रिमरू यहाँ पे शौक होते हुए बोलता है एक सेकेंड, क्रूटोल की वाइफ जेफ की सिस्टर है, ये मुझे अब मालूम पड़ रहा है। क्रूटोल बताता है कि फिक्र मत करो, इस किंगडम के सबसे जाने माने डॉक्टर्स उसका यहाँ पे इलाज कर रहे हैं। इस पे जेफ सेंसे यहाँ पे थोड़ा शांत होते हुए बोलते हैं अच्छा ठीक है। अब रिमरू पूछता है ग्रूटोल की वाइफ को कैसी यहाँ पे इंजरीज है।
तो ग्रेट बताती है कि मैं अभी तो नोटिस नहीं कर पाऊँगी। उसके लिए मेरे को एनालिसिस यूज़ करना पड़ेगा उस सब्जेक्ट पे। बाकी यहाँ पे क्लोई पूछती है कि रिमरू सेंसे आपके पास फुल हीलिंग पोशन नहीं है क्या? इस पे रिमरू कहता है हाँ मेरे पास है तो सही। अब जब यहाँ पे हैरान होता हुए कहता है, क्या कह रहे हो? तुम्हारे पास फुल हीलिंग पोशन है। अब रिमरू कहता है, फ़िलहाल उससे यहाँ पे कोई बीमारी तो ठीक नहीं होगी ना? इस पे जेफ कहता है, तुम कैसी बातें कर रहे हो? अब हम देखते हैं कि ये दोनों ही यहाँ पे नीचे झुक के बोलते हैं, हम आपसे विनती करते हैं, प्लीज़ हमें वो फुल हीलिंग पोशन दीजिए। इस पे रिमरू बोलता है हाँ ठीक है, अपने सर उठाओ। अब रिमरू यहाँ पे सोच रहा होता है, वहाँ से बाहर आने के बाद कि क्या फुल हीलिंग पोशन सच में उसको रिकवर कर भी पाएगा? इसमें ग्रेट सेज बताती है कि जितना इन्फेक्टेड एरिया है और जितनी चीज़ यहाँ पे खराब हो चुकी है, उसको रिकवर नहीं कर पाएगा। इसका सोल्यूशन है कि जितना यहाँ पे इन्फेक्टेड एरिया है, उस एरिया को पूरा काट दिया जाए और उसके बाद फुल हीलिंग पोशन इस पर यूज़ करा जाए, जिससे वो फुल्ली यहाँ पे हील हो जाएगा और पहले की तरह हो जाएगा। अब नेक्स्ट में यहाँ पे रिमरू लोग को फुल हीलिंग पोशन दिखाता है, जिसको देख के जेफ सेंसे और ग्रोटोल बोलते हैं, यकीनन ये सच में रियल है। यहाँ पे रिमरू कहता है, हालाँकि मैं तुम्हें एक शर्त पे दूँगा। जिसपे ग्रोटोल कहता है, कैसे शर्त? जेफ सेंसे बोलते हैं कि मैं तुम्हें ये कॉम्पिटिशन जिता दूँगा। जिसपे रिमरू बोलते हैं, बकवास बंद करो, ये कॉम्पिटिशन मैं पहले जीत चुका हूँ। जिसपे जेफ सेंसे बोलते हैं, नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, ये सेंसर और एस क्लास पहले पहुँची थी तो तुम कैसे जीते बताओ? रिमरू बोलता है अच्छा। और एलिस कह रही होती है कि ये बड़े लोग जीतने पे कुछ ज़्यादा ही निर्भर रहते हैं, इन्हें सिर्फ़ जीतने से यहाँ पे मतलब रहता है। इन लोग की बहस हो रही होती है और टीचर से इन बच्चों को बता रही होती है कि तुम लोग इनकी तरह बड़े मत बनना। अब यहाँ पे ग्रोटोल बात करते हुए बोलता है, पहले आप मेरे को ये बताइए कि आपके यहाँ पे शर्त क्या है? इस पर रिमरू कहता है कि उसका यहाँ पे ऑपरेशन मैं करूँगा, बस इतना सही है। हम देखते हैं कि रिमरू यहाँ पे ग्रोटोल के वाइफ के पास आता है और उसको एनालिसिस करने के बाद मालूम पड़ता है कि ग्रेट से सही कह रही थी। रिमरू कहता है कि बस मेरे को एक नॉर्मली सर्जरी करनी है। ग्रेट से बोलती है कि अगर तुम प्रेडेटर एबिलिटी यूज़ करो तो ये बहुत ईजी हो जाएगा। इस पे रिमरू कहता है, बस करो, मेरे को चिढ़ाना बंद करो, तुम्हें पता है ना यहाँ पे ग्रोटोल है, मैं कैसे यूज़ कर सकता हूँ दोस्तों सामने। अब रिमरू कहता है कि ग्रेट सेज अब सब कुछ तुम्हारे ऊपर है और वो यहाँ पे ऑटो मोड इनेबल कर देता है। और हम देखते हैं कि अब ग्रेट सेज जो है वो यहाँ पे उसकी सर्जरी कर रही होती है और बाकी जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं और जितने भी लोग होते हैं ना बाहर इंतज़ार कर रहे होते हैं। यहाँ पे जेफ से काफ़ी तो परेशान हो रहे थे। इसके सामने यहाँ पे क्लोय आती है और वो बोलती है कि आप फ़िक्र मत करिए, रेनबो सेंसे ने हमें भी बचाया है, वो उनको भी ज़रूर से बचा लेंगे। इस पे जेफ अब थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है। हम कुछ दिनों के बाद का सीन देखते हैं कि अब ग्रोटोल की वाइफ जो है वो चलने लग गई है और बहुत ही जल्दी रिकवर कर रही है। ग्रोटोल भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा खुश दिख रहा था, वो बोल रहा था कि एक मिरेकल से कम नहीं है, हमने कभी नहीं सोचा था कि तुम वापस चल पाओगी। बाकी यहाँ पे जितने भी टीचर होते हैं ना सब यहाँ पे देख रहे होते हैं और खुश भी लग रहे थे। रिमरू कहता है ग्रेट से सच में कमाल है, अगर भी ग्रेट सेज नहीं होती तो शायद ही मैं उनको बचा पाता। ग्रेट सेज अभी यहाँ पे थोड़ा डरते हुए आती है और बोलती है एक्चुअली में एपिटोस के जो हनी है ना, जो कि यहाँ पे मिलिम को बहुत पसंद है, अगर हम उसको वही हनी खिलाते ना तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो अपने आप रिकवर हो जाता। अब रिमरू बोलता है कि कभी कभी ग्रेट सेज यहाँ पे स्लो हो सकती है, फ़िलहाल कोई बात नहीं। अब जेफ सेंसे यहाँ पे रिमरू सेंसे के सामने झुकते हैं और बोलते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा थैंक्स, मैं आपका एहसान कभी नहीं भूलूँगा। इसमें रिमरू कहता है कि कोई बात नहीं, और वो बोलता है चलो शायद से अब ये मेरे से इज़्ज़त से बात करेगा। साथ साथ वो बताता है कि जब यहाँ पे मैं सर्जरी कर रहा था यहाँ पे ग्रोटोल सब कुछ देख रहा था और अब वो ये सारी सारी जो भी बातें हैं वो यहाँ पे मेडिकल research में हेल्प करेंगी। अब हम यहाँ पे बताया जाता है कि जितना भी यहाँ पे कॉम्पिटिशन था सब एंड हो चुका है। रिमरू यहाँ पे बैठा हुआ सोच रहा होता है कि वो फैंटम की वजह से और वो जितने भी यहाँ पे चोर वहाँ पे थे उनकी वजह से कॉम्पिटिशन रद्द हो गया। वो बोलता है फ़िलहाल मैं खुश हूँ कि सब लोग सेफ़ हैं। इस पे ग्रेट सेज बोलती है कि माफ़ करना, लेकिन तुम्हारे मन में तो कुछ और ही चल रहा है। इस पे रिमरू कहता है हाँ तुम्हें पता है। वो बोलता है मुझे सच में वो एंटिक डेस्क खरीदना था।
फ़िलहाल अब कुछ नहीं हो सकता। पीछे से यहाँ पे जेफ सेंसे उसको आवाज़ लगा रहा था काफ़ी देर से। अब रिमरू यहाँ पे घबराते हुए बोलता है हाँ क्या हुआ? अब जेफ सेंसे यहाँ पे मीटिंग बैठाता है वो बोलता है कि रिमरू, आपको पता होगा कि यहाँ पे और भी कॉम्पिटिशन आने वाले हैं जिसकी हमें तैयारी करनी है। वो बोलता है कि मैं सच भी आपको एनवे करता हूँ कि आपके पास कितना फ्री टाइम होता है, सच में। और हम देखते हैं कि इनके बीच में फिर से एक कॉम्पिटिशन लग जाता है। ये हमेशा कॉम्पिटिटर्स आएँगे। बाहर से लोग जा रहे होते हैं टिसन से बता रही होती है कि तुम लोग इनकी तरफ़ मत बनना। फ़िलहाल रिमरू सेंसे काफ़ी अमेजिंग है ना, जिसमें सारे बच्चे एग्री करते हैं। हम देखते हैं कि रंगा यहाँ बाहर बैठ के हल्की धूप सेक रहा होता है। और गाइस इसी के साथ यहाँ पे that time I got reincarnated as a slime का OAD सीरीज़ खत्म हो जाती है। और लिटरली सीज़न टू काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। तो सब्सक्राइब कर देना उसको देखने के लिए। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में। Till then good bye.